जैशरी राम बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बर फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर मैं पंडिताशी शर्वा आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कुम्ब राशी के बारे में यानि यह वीडियो राशी पर अधारित है यह वीडियो गोचर के फल बताने के लिए है इसलिए यह आपकी चंद्र राशी पर अधारित है कि अधि कुंडली के अंदर चंद्रमा कुम्ब राशी में 11 नमबर जहां लिखा हुआ है वहां बैठा है या आपका बोलता नाम कुम्ब राशी के आधार पर है तो यह वीडियो आपके लिए इस वीडियो में हम सभी नौ ग्रहों की चर्चा विश्तरित रूप से करेंगे कि आने वाले तीन महीने के अंदर यानि जुलाई अगस्त और सितंबर के महीने में ग्रहों की इस्थतियां आपकी राशी से कहां किस भवन में चल रही है उनका आपके जीवन में क्या असर है क्योंकि हर कुंडली के लिए या हर ग्रह के लिए या हर राशी के लिए कुछ ग्रह, योगकारक, मुख्य, केंदर और त्रिकौनों के मालिक होते है उनका आपके जीवन में असर होता है या कह सकते हैं वही वहग रह होते हैं जो आपको जीवन में राइज कराते हैं जो आपको जीवन में उपर उठाते हैं कि अपना आदमी ही व्यक्ति को आगे ले जा रहा है बाहर वाले से क्या मतलब है या जो शत्रू है वो तो उसका पतन ही चाहेगा उनी ग्रहों की चर्चा हम यहां करेंगे जैसे कुम राशी के लिए बुद्ध अगर पंचम का मालिक है तो शुक्र योग कारक है मंगल जो की दश्मेश है ब्रश्पती जो की लाभेश है और शनी जो आपकी राशी के ही मालिक है तो इनकी विस्तरित रूप से चर्चा करने के लिए मैं यहां हाजिर हूँ के कौन सगर है किस जगे बैठके आपको क्या रिजल्ट दे रहा है कि जो राशी है उस राशी के मालिक है शनी देव शनी देव 29 अपरेल 2022 में कुम राशी में उन्होंने प्रवेश किया कुम्ब राशी में प्रवेश करके 12 जुलाई तक वो कुम्ब राशी में ही रहेंगे और उसके बाद वापस वो मकर राशी के अंदर एंट्री कर जाएंगे यानि पहले यहां से यहां कुम्ब में आए और फिर वापस चले गए यहां 12 जुलाई को चार जुन 2022 को शनी देव वक्री हुए 23 अक्टूबर तक वे वक्री रहेंगे कुछ समय के लिए यानि चार जुन से 12 जुलाई शनी देव यहां रहेंगे वक्री फिर वो वापस मकर ब जाएंगे यानि जुलाई अगस सितंबर के महीनों में शनी के अधिक्तम जो फल होंगे वो 12 भाव में बैठने के लिए होंगे यानि राशी से 12 भाव में शनी अपनी ही स्वेराशी के अंदर होंगे लेकिन वक्री अवस्था में होंगे छे आठ बारे स्थान कुंडली के दू स्थान या तरिक भाव कहलाते हैं जहां पर जाने के बाद ग्रह के बल में कमी आ जाती है या ग्रह वहां अच्छा महसूस नहीं करता या ग्रह को वहां जाकर अधिक एफर्ट्स करने पड़ते हैं अब राशी से 12 में शनी अगर पहुँचेंगे तो आपको साड़े साथी का पहला चरण कंटीनियू रहेगा उसके बाद राशी से 12 में राशी का ही मालिक शनी हो तो ये आपके जो प्रोग्रेस हो रही है उसके अंदर कुछ स्लो हो सकता है एफर्ट्स बराबर लगेंगे कभी कभी एफर्ट्स जादे भी लगवाएंगे शनी देव अब ये शनी देव वहां होंगे वक्री वक्री ग्रह के बारे में शास्त्र में बहुत सारी बाते कही गई हैं इसके उपर मैंने भी अलग-अलग से वीडियो बनाये हैं आप जाके चैनल पर देख सकते हैं लेकिन वक्री ग्रह को समझना बहुत कठिन है ये वक्री ग्रह समझ में जब ही आता है जब इससे संबंदित दशा अंतर प्रिटंतर किसी व्यक्ती ने भोगी हो कि मुझे शनी या बुद्ध या कोई भी ग्रह के वक्री होने की दशा लगी थी उस दौरान मेरे साथ ये हुआ अधिक्तम वक्री ग्रह को शक्त या शक्तिशाली कहा गया है क्योंकि ये शड बल में चेश्टा बल से भरबूर है अब ये शनी राशी से दौरान में जब वक्री होने तो बहुत बार देखा गया है हेल्थ इशूज आते हैं स्वास्त से संबंदित चिंताएं या स्वास्त से संबंदित कोई परेशानी किसी बिमारी का फिर से उजागर होना बिमारी पर पैसा खर्च होना फिजूल के खर्चों पर पैसा होना आगमन आ एक तरफ और पैसे का जाना एक तरफ क्योंकि शनी जब दौादश में होंगे तो यहां से बैटके तीसरी द्रश्टी सेकंड भाव पर डालेंगे इसका मतलब हीदा सीदा यही है कि आपको आने वाले समय में अपने धन संचे पर विशेश ध्यान देना है यानि ग्रह पैसा तो देता ही रहेगा ग्रह के पास धनागमन तो रहेंगे क्योंकि वो राजशी का भी मालिक है लेकिन सम्मान बनाए रखने के लिए कठनाई होना अपने वर्चस को इस्थापित करने के लिए चाहे आप नौकरी पे हों चाहे व्यापार हों कि सामाजी के स्थिति खराब ना हो जाए उसको बराबर ठीक से बनाने के लिए आपको एफर्ट्स करने पढ़ेंगे शनी का वक्री होना हेल्थ इशूस दिखाता है ऐसे समय में अगर शनी की कुछी भी दशा से आप प्रभावित है चाहे वो अंतर हो प्रत्यंतर हो तो आपको ज़्यादा साब्धानी की ज़रुवत है जब ट्वेल्थ हाउस में प्लेनेट हो तो वारवा घर एक्टिवेट होता है और शनी यहां से बैठके अपनी दसवी दरश्टी भाग्या स्थान पर भी देते हैं भाग्या बनाने के लिए दूरी का इस्तमाल करना भाग्या बनाने के लिए दूर इस्थान से संपर्क बनाओ और भाग्या का लाब लो शनी कर्म कारक हैं इसलिए यह आप से एफ़र्ट्स तो कराएंगे शनी राशी के भी मालिक हैं और राशी के अंदर मान, सम्मान और स्वास्त होता है जिसके बारे में भी मैंने आपको यह बताया है अब आप देखिएगा के ब्रस्पति आपकी राशी के दूसरे और ग्यारवे घर के मालिक है यानि ब्रस्पती का काम है इनकम देना, पैसा देना, लाब देना, किसी ना किसी माध्यम से सोर्स ओफ इनकम पैदा करना अब ये ब्रस्पती अपनी राशी में है लेकिन शनी के नक्षत्र में है शनी का नक्षत्र लगवग पूरे वर्ष तक ब्रस्पती शनी के उत्रा भादपरत नक्षत्र में ही भ्रम्ण करेंगे यानि राशी से द्वादश में शनी ब्रस्पती शनी के नक्षत्र में और शनी बैठे द्वादश भाव में इसका मतलब जो income का part है प्रस्पति का काम तो income देना है लेकिन वो income आ कहां से रही है वो income आएगी कहीं न कहीं बाहर के स्थान से जुड़ कर तूर से, ट्रेवलिंग से, यात्राओं से, एक्सपोर्ट इंपोर्ट से, घर बैठे बिठाए दूर के लोगों से संपर करना, से, अगर ब्रस्पति या शनी से संबंदित दशा चल रही हो, या ब्रस्पति से संबंदित दशा हो तो ब्रस्पति द्वादश के फल भी include करके देंगे, भले ही second lord in second house धन देता है, व्यापार देता है, नौकरी देता है, पैसा देता है, प्रमोशन देता है, तरक्की देत लेकिन उसके अंदर कुछ पार्ट नक्षत्र का भी है इसलिए वह नक्षत्र के प्रभावित होने से भी रिजल्ट देगा यानि उन लोगों के लिए यह opportunity है जो अपने काम को extend करना चाहते हैं अपने आपको बाहर से जोड़ना चाहते हैं दूर स्थान से जोड़कर काम करने की इच्छा रख रहे हैं उनके लिए ये ब्रस्पती बहतर है यहां धन भाव से बैटके ब्रस्पती दशम भाव पे अपनी नौविद रश्टी डालता यानि करम का और धन का संबंद बना वो कहां से देखा जाएगा वो यहां सेकंड हाउस से देखा जाएगा तो शनी और ब्रस्पती क्योंकि ब्रस्पती को यहां समझना बहुत जरूरी है कि यह शनी के नक्षत्र में धन कारक होके शनी की दरश्टी से भी दरश्ट है यानि शनी का आने वाले तीन महीने में ब कि आपके करम भाव पे व्रस्पती की दरश्टी है कि भाईया मैं तो पैसा दूँगा अब आपके करम भाव का मालिक मंगल है अब आप मंगल की पोजिशन को देखिए कि मंगल 27 जून से 10 अगस्त तक मेश राशी में रहेंगे 27 जून से यानि पूरा जुलाई और 10 अगस तक मंगल मेश में रहेंगे तीसरे घर में मंगल अगर राहू के साथो तो अंगारक योग होता है लेकिन तीसरे और छटे में अंगारक योग बने तो ये आपकी महनत में बढ़ोत्री करता है आपके साहस को बढ़ाता है आपके हिम्मत को बढ़ाता है अव्यक्ति साहसी हो जाता है पराक्रमी हो जाता है विशम से विशम परिस्थितियों से लड़ने वाला हो जाता है अपने आपको जीत हासिल करने वाला हो जाता है तीसरे घर के मंगल के बारे में शास्त्रों में बह करम स्थानूरों प这个 करम को दर्शाता हैं कि दशम का मालिक दशम को देख रहा थैए इसी स्थिति में व्यक्ति स्वतंत्र विचारों वाला तुरव्यवसाई पी इच्छा रखने वाला भी होता है अगर कुंडली में व्यापारीक रूप से योग हैं कि व्यापार कर सकते हैं तो ये वो समय है जिसमा व्यापार स्टार्ट कर सकते हो कि आपके लिए सफल व्यापार का योग इस मंगल से है व्यापार का संबंद नौकरी का संबंद तीसरे घर से टूर ट्रैवलिंग स्यात्रा आना जाना लगा रहना भागा दोड़ी लगा रहना भी इसी से आता है मंगल राहु का तीसरे घर में योग होना हाँ कह सकते हैं छोटे भाई भहनों के साथ संभंधों के लिए अच्छा नहीं माना जाता क्योंकि शासर कहता है कारको भाव नाश आ है कि मंगल तीसरे घर में हो, तो कारक भाव का नाश करेगा, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि भाई भेन नहीं देगा, हाँ उनको कष्ट देदेगा या उनको संबंद घराब करेगा, अदरवाइस मंगल की यह इस्टती प्रबल है, चाहे वो भाग्ये के दोर पे हो, शत्रों को हराने के तूर पे हो जीवन शयली को भैतर बनाने के तूर पे हो या पराकरम देने के तूर पे हो अब यही मंगल को आप देखिएगा 10 अगस्य 15 अक्टूबर तक अगर देखें तो व्रशव राशी में इस बार मंगल की स्थती बढ़ रही है क्योंकि मंगल होंगे चौथे घर में दिखबली चौथे घर का दिखबल मंगल प्रोपर्टी के इसाब से देखा जाता है कि भूमी जमीन जादाद प्रोपर्टी से समधित कारे करने वाले या अगर जीवन में ऐसा कोई कारे करने की इच्छा है तो ऐसा कारे हो जाता है प्रोपर्टी में लाब होना प्रोपर्टी पर्चेज होना पजेशन मिलना अच्छा है दशम का मालिक दशम को मंगल देखेगा यानि कारे में वरद्धी जिस भाव का मालिक उसको देखे वो वरद्धी करता है भाव में इसका मतलब मंगल यहां बढ़ोत्री करने के लिए आ प्रब्लम हो जाई कि अदरवाइस तो मंगल का संबंद करम और लाब दौनों से है यानि मंगल की स्थिती लगातार फाइदेमंद है ऐसे में अगर आपको मंगल की दशा चल रही है तो समझ लीजेगा ये तीन महीने आपके लिए बहुत बहतर होने वाले हैं अब मैं अगला कहां से मिलती है बुद्ध से मिलती है और बुद्ध जैसा अगर ठीक ठाक चल रहा है तो इसका मतलब बुद्धी ठीक चल रही है तो लाब भी ठीक होगा के वे मेरे योजनाओं में कोई कमी नहीं है अब आप बुद्ध के सिदिको दो जुलाई से 16 जुलाई वो अच्छा एजूकेशनली अच्छा है ऐसे में समय में आप अच्छा कोई कम्टिशन क्रेक कर सकते हैं अपनी बुद्धी से अच्छा प्राप्त कर सकते हैं क्योंकि उस दौरान ब्रस्पती का भी संबंद करम भाव से रहेगा और मंगल भी अच्छे रहेंगे तो फिर शु गुले जुलाई से 31 जुलाई तक कहां रहेंगे करक में फिर यह च्छटा भाव हो जाएगा पंचमेश का च्छटे में जाना शिक्षा में अवरोध तो भले ही देता हो लेकिन बहुत बार देखा जाता है कि कॉम्प्टिटिव एक्साम्स में सफल हो जाते हैं लोग बाग बुद्ध यहां से निकल के आएंगे सिंगराशी के अंदर और बुद्ध यहां आएंगे 31 जुलाई से 20 अगस्त तक तब पंचम का मालिक सप्तम में त्रिकोन का मालिक केंद्र में जाएगा विभा प्रेम संबंद शादी शरिष्टा होना एजूकेशनली फायदा होना जर्च के भाव में होगा चाहे से सिक्षा के स्तर से देखो चाहे लव रिलेशन्स के सर से देखो चाहे बुद्धी के सदेखो सभी तरीके से भेतर है यह थोड़ी बहुत इस्तिती सिर्फ करके राशी माएगी छटे पर होने पर यह भी कोई बहुत बढ़ी प्रब्लम नह कुम्ब राशी वालों के लिए योग कारक है इस शुक्र की याज़ा शुरू होती है 18 जून से 13 जुलाई तक ब्रशवराशी अभी 18 जून से ब्रशवराशी में 13 जुलाई तक कहा रहेगा यानि बुद्ध शुक्र ने पहले से योजना बनानी शुकर दी कि मैं आपको चोथे घर के पूरे फल दूँगा जनता, जनता का सहयोग, जनता से आपको जुड़के काम करते हैं उसके लिए लाब मिलता है, लोगों का लाब मिलता है कुछ लोग तो ऐसे समय में लोगों का सहयोग लेके चुनाव जीच जाते हैं समर्थन प्राप्त कर लेते हैं, ऐसे कह सकते हैं वहीं भूमी, जमीन, जाधा, प्रोपर्टी के कारेों के लाब, माता को सुख, माता से लाब सहयोग, परिवारिक सहयोग, परिवार के अंदर सम्रद्दी, सुक सादनों का बढ़ना शुक्र की वर्यासे है अब ये शुक्र चतुरतेशों के चौतेगर में इसलिए जादे फली ये चौतेगर के देंगे उसके बाद क्या होगा, 13 जुलाई से 6 अगस्त तक ये आ जाएंगे त्रिकोन में अब योग कारक शुक्र, नवम भाव का मालिक शुक्र पंचम भाव में लक्षमी स्थान में लक्षमी त्रिकोन स्थान में धनियोग बना के चलेगा यानि ये वो समय होगा जो विद्या, बुद्धी, संतान, शिक्षा के तोर पे लाब देता है क्योंकि ये पंचम में है, यहां से बैठके ये लाब स्थान को देखता है, यानि लाब मिलेगा नवम का मालिक यहाँ हो तो एजूकेशन, हायर एजूकेशन में सफलता या कोई अच्छी ख्याती प्राप्त हो गई, या कोई अच्छी एजूकेशन में में मेरा एडमिशन हो गया, यह शुकुर की वज़े से है योग कारगर है तो भाईया तैयार रहता कि मैं तो यह फल देने के लिए आ गया हूँ मैं आपका बुरा नहीं चाहता, मैं तो आपको सब तरीके से फल दूँगा चाए वो प्रपर्टी का हो, चाए वो भाग्य का हो, चाए सुकसादनों का हो, चाए शिक्षा का हो अब अगर ये शुक्र मितुन से नकलके करक में आ भी जाता है, तो भी लगन का मित्र यानि राशी का मित्र है योग कारग है, छटे घर में आया है, तो थोड़ी क्या होगी अगर साधन बटूरने में या भाग्य को जगाने में एफर्ट्स लग जाएंगे कि शुक्र कव होंगे करकराशी में, 6 अगस से 31 अगस तक करकराशी में रहेंगे, हाँ ये समय थोड़ा सा खिचावट भरा होगा, ये समय सुक्सादनों में या भाग्य के अंदर रुकावट देगा, आपको ज़ादे मेहनत कराने की 26 ग्रह की, वो कहता भाई है, जब तक मैं आपको आसानी से रिजर्ट दूंगा नहीं, बहुत बार ऐसा लगेगा, कि यार पता नहीं, अच्छा खासा भाग्य चल रहा था, भाग्य बंध गया मेरा तो, मेरे तो भाग्य के अंदर रुकावट अटा गई, लेकिन ऐसा है नहीं, उस दौरान देवी की पूजा कर लेना जिस भी देवी में आपकी श्रद्धा हो, और आपका काम हो जाएगा, योग कारक होकर सब्तम भाव में स्वय और अपने राशी से सब्तम भाव के अंदर योग कारक होकर आएगे, कब होगा ये समय, 31 अगस्त से 24 दिसंबर तक सिंग राशी में रहेंगे, यानि ये स अच्छाल और लाब दिलने वाली है, अब आपकी राशी के लिए सूर्या को अच्छा नहीं मना जाता, कि सूर्या राशी से सब्तम का मालिक है, कहने को सब्तम भाव, पदप्राप्ती, पबलिक इमेज, नौकरी, पतनी, लेकिन मारक तत्व भी लेकर बैठा है, इसका जुलाजी से 16 अगस्त करकर आशीम रहेंगे सूर्या, ये छटा होगा, सब्तमेश का छटे घर में जाना, जीवन साती के साथ मदभेद कल है, एवं उसके स्वास्त पर इफेक्ट डालता है, वहीं सब्तमेश का सब्तम में आना, यानि सूर्या का सब्तम में आना, 16 अगस्त करेगा हेल्थ भी ठीक करेगा अठचनों को भी दूर करेगा एवं वःवां से संबंदित इस्थितियों को भी पूंड करेगा झाये वह वह लोव मैरीज में होनी हो लव मैरेज काम्याब मोर् Summit हो या यह कह सकते हैं कि भीया विभा हो रहा है पार्टनर मिल गया कोई तो उस लिहास से यह अच्छा हो जाएगा बाद में सूर्य कि मैंने आपको बताया है अगर आपको उन्से संबंदित दशा अंतर या प्रतंतर भी चल रही है तो आपुस्पर जादे फोकस करें एक्जामपल पर आपको बुद्ध से संबंदी संब्दित दशा चल रही है तो आप बुद्ध के ट्रांसिट पर जादे ध्यान दोsystem मालनो दशा चल रही है बुद्ध में शुक्र में सूरिय तो आप बुद्ध शुक्र सूरिय पे ध्यान दो दशा चल रही है शनी में गुरू में सूरिय तो आप शनी गुरू और सूरिय पे ध्यान दो क्योंकि दशा एक तो महादशा एक अंतर दशा एक प्रतंतर दशा तीन होती है सवी के फल मैंने आपको बताए आप अपने तीन महीने में आने वाले समय में कैसे योजना बना के चलोगे क्या-क्या योजना आपको बनानी है क्या-क्या आपको करना है क्योंकि फलित बताने के लिए यह है बताना बहुत जरूरी है कि भाईया कौन सा ग्रे कहां बैठा है क्योंकि जब तक आधार नहीं क्रियेट करेंगे तो फलित कैसे बताएंगे कुछ लोग कमेंट करके कहते हैं यह आप डारेट रिजल्ट बता दो भाईया डारेट रिजल्ट हम से तो नहीं निकलेगा मूझ से हम तो जब तक उसका फल समझ अपने आप ना ले यह नहीं है कि मैं आपको समझ रहूं मुझे भी तो समझ में आना चौहिए के योग कारक रहे के इंत्रिकॉण में जाके क्या करेगा याराशी का मलिक दौदश में बैठके क्या करता है तभी तो प्रेंसिपल्स दिमाग में आते हैं तभी तो हम उस लोगों को आपको उन लोगों बताने का परियास करते है तो डारेट हम किसी चीज को नहीं बता सकते समझिये कुछ समय में समझ जाएंगे ये जोतिश है सनातन धर्म से जुड़ा हुआ है हमारी अमोग विद्या है ये इसको समझना है बहुत बहतर रहेगा आपके लिए और आपके परिवार के लिए भी तो ये था मेरा आज का विशाए कि कैसे रहेंगे आने वालत तीन महीने जुलाई अगस्त और सितंबर के कुम्बराशी के लिए फिर से नए विशाए के साथ आपके सामने हाजिर हूँगा मैं तब तक के लिए बने रही है खमरे साथ जैश्री राम